ओम श्रीम श्री नमः। जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपके साथ मार्गशीर्ष मास के गुरुवार व्रत के बारे में संपूर्णता से सभी जानकारियां शेयर करने जा रही हूं। देखिए, हम सभी जानते हैं मार्गशीर्ष का जो महीना होता है वो भगवान श्री कृष्ण का मास बताया गया है और इस मास में भगवान श्री कृष्ण की पूजा आराधना बहुत फलदायी होती है। लेकिन दोस्तों, मार्गशीर्ष मास में माता लक्ष्मी की पूजा भी बहुत ही फलदायी बताई गई है। ऐसा बताया गया है शास्त्रों में कि माता लक्ष्मी धरती पर अवतरित होती हैं और मार्गशीर्ष मास में, देखिए वैसे हम जानते हैं माता लक्ष्मी का दिन शुक्रवार का दिन होता है, इस दिन हम विशेष पूजा करते हैं, लेकिन मार्गशीर्ष मास में मतलब कि अगहन के महीने में गुरुवार के दिन जो भी मनुष्य माता लक्ष्मी की उपासना पूजा विधि विधान के साथ करता है, उसके जीवन में जो भी कामनाएं हैं, धन की, संतान की, विवाह इच्छा से आप कर सकते हैं, किसी भी इच्छा से विद्या अर्जन चाहते हैं, नौकरी व्यवसाय में तरक्की उन्नति चाहते हैं, किसी भी इच्छा से माता लक्ष्मी की उपासना आपको मार्गशीर्ष मास के मतलब अगहन मास के गुरुवार के दिन करनी चाहिए, जो कि बहुत फलदायी होती है। दोस्तों, गुरुवार का दिन देखिए, वैसे हम जानते हैं इस दिन भगवान विष्णु की हम पूजा आराधना करते हैं, गुरु बृहस्पति की पूजा आराधना करते हैं, बृहस्पतिवार का व्रत करते हैं, लेकिन ये जो मार्गशीर्ष मास का गुरुवार होता है ये पूरी तरीके से माता लक्ष्मी को समर्पित बताया गया है और स्वयं माता लक्ष्मी अवतरित धरती पर पूरे मार्गशीर्ष मास में रहती हैं और जिन भी भक्तों के घर में देखती हैं कि उनकी उपासना विधि विधान से की जा रही है, उनकी समस्त इच्छाएं पूर्ण कर देती है। तो मार्गशीर्ष मास में देखिए जो पूरा व्रत है किस प्रकार से करना है, क्या विधि है, क्या नियम है, पूजा के लिए क्या जरूरी सामग्री चाहिए, कितने व्रत करने होते हैं, किन लोगों को ये व्रत करना चाहिए, किन मनोकामनाओं की सिद्धि के लिए इस व्रत को कर सकते हैं, दोस्तों इस व्रत का फल क्या होता है, जैसी समस्त जानकारियां इस वीडियो में आपको प्राप्त होने जा रही है। मार्गशीर्ष मास गुरुवार का उद्यापन आपको किस प्रकार और कब कर देना चाहिए, यह भी आपको इस वीडियो में प्राप्त हो जाएगा। तो अगर आप भी मार्गशीर्ष मास के गुरुवार का व्रत करना चाहते हैं, महालक्ष्मी की उपासना करना चाहते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों, अगहन का महीना बहुत शुभ होता है किसी भी व्रत को शुरू करने के लिए। दोस्तों, अगहन के महीने में जो भी गुरुवार पड़ते हैं, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि कितने व्रत करते हैं। तो जो महालक्ष्मी व्रत होता है, गुरुवार का व्रत होता है माता लक्ष्मी के निमित्त अगहन मास में, जितने अगहन मास के व्रत पड़ते हैं उन सभी व्रतों को धारण किया जाता है। अब ये व्रत कितने पड़ते हैं, देखिए कभी-कभी हम जैसा जानते हैं कि एक मास में चार व्रत आमतौर पर होते हैं, लेकिन कभी-कभी पांच व्रत भी हो जाते हैं। तो जो इस बार का जो अगहन मास है, मार्गशीर्ष का मास है, वो शुरू हो रहा है देखिए 28 नवंबर को और समाप्त होगा 26 दिसंबर को।
तो इस बार दोस्तों चार व्रत पड़ रहे हैं, 30 नवंबर को पहला व्रत है। तो उसके पहले ये जान लीजिए कि यह व्रत आपको क्यों करना चाहिए। देखिए, महालक्ष्मी की उपासना जो हम करते हैं धन धान्य के लिए, आर्थिक उन्नति तरक्की के लिए करते हैं। हालांकि गुरुवार के दिन का ये व्रत है, इस दिन माता लक्ष्मी की उपासना भगवान श्री हरि विष्णु के साथ करते हैं, भगवान कृष्ण के साथ हम इस दिन पूजा आराधना करते हैं मैया लक्ष्मी की। तो ऐसे में धन संपदा के साथ साथ वैवाहिक जीवन की खुशहाली के लिए, विद्या अर्जन के लिए, आप अपने व्यवसाय में, नौकरी में तरक्की उन्नति के लिए भी इस व्रत को कर सकते हैं। अब तीसरी महत्वपूर्ण बात, इस व्रत को कौन करते हैं? देखिए, इस व्रत में जैसे कि देखिए माता वैभव लक्ष्मी का व्रत है तो सुहागन महिलाएं या कुंवारी कन्याएं भी करती हैं, लेकिन ऐसे व्रतों में किसी की मनाही नहीं है। जो गुरुवार मार्गशीर्ष मास का गुरुवार व्रत है, माता लक्ष्मी का ये व्रत है, इस व्रत को स्त्री कर सकते हैं, पुरुष कर सकते हैं, कोई भी व्यक्ति इस व्रत को धारण कर सकता है। अब दोस्तों व्रत की संख्या मैंने आपको बता दी, चार व्रत कोई भी कर सकते हैं, किसी भी इच्छा की पूर्ति के लिए कर सकते हैं। पहले व्रत में आपको संकल्प ले लेना है कि अपनी इस इच्छा की पूर्ति के लिए मां लक्ष्मी आपकी उपासना में हम हैं। अब दोस्तों इसका उद्यापन आपको कब करना है, पूजा विधि आगे मैं बताऊंगी। उद्यापन आपको जो भी आखिरी व्रत होगा ना उसी के दिन कर देना है। मतलब कि इस बार जैसे चार व्रत पड़ रहे हैं तो चौथे व्रत में ही आपको उद्यापन कर देना है। लेकिन यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि उद्यापन वाले दिन आपको जो भोजन है, जो शुद्ध सात्विक भोजन हम उद्यापन के बाद खा लेते हैं नमक सहित, वो आपको नहीं खाना है। तो जो अन्य तीन व्रतों में जैसे आपने नियम रखा है फलाहार का, उसी प्रकार से इस व्रत को चौथे व्रत में भी जिस दिन उद्यापन आप कर रहे हैं उस दिन भी आपको फलाहार ही रहना चाहिए। अब दोस्तों मार्गशीर्ष मास का जो ये गुरुवार का व्रत है, देखिए इसकी जो पूजा विधि है वो किस प्रकार है, क्या सामग्री की आपको जरूरत होती है, ये भी जान लेते हैं। देखिए पहले गुरुवार के दिन ही, उसके पहले आप तैयारी कर लीजिएगा सामग्री में। इसमें क्या होती है ना, माता लक्ष्मी के निमित्त हम देखिए पूरब या उत्तर दिशा में पाटा लगाते हैं पूजा विधि में, तो आपको एक पाटा चाहिए। लाल या गुलाबी वस्त्र माता लक्ष्मी के निमित्त हम पाटे पर बिछाएं, शुभकारी होता है तो वो वस्त्र चाहिए। इसमें माता लक्ष्मी की आपको फोटो प्रतिमा रखने की जरूरत भी नहीं है। इसमें आपको एक कलश, एक श्री कलश की स्थापना करनी होती है और ये श्री कलश आप चारों गुरुवार व्रत के दिन तक वहां पर स्थापित रख सकते हैं। कई लोग हर गुरुवार को भी स्थापित करते हैं, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। श्री कलश के लिए जैसा हम सभी जानते हैं, एक धातु का पात्र ले लीजिए, एक आपको श्रीफल मतलब एक नारियल चाहिए। अब इसमें जो नारियल होता है ना, जैसे कि हम पंच पल्लव लगाते हैं उसके ऊपर श्रीफल रखते हैं और श्री कलश बनाते हैं, लेकिन इसमें जो श्रीफल होता है, जो नारियल होता है, उसको विशेष प्रकार से उसका हम श्रृंगार करते हैं, उसी के स्वरूप में माता लक्ष्मी की उपासना करते हैं।
माता लक्ष्मी को भी देखिए श्री कहा जाता है, तो यहाँ पर माता लक्ष्मी का जो साज श्रृंगार होता है ना, वो हम उस नारियल में ही करते हैं, मतलब कि उसको साड़ी पहनाते हैं। देखिए माता लक्ष्मी के निमित्त ना एक मुख, जो मुखौटा होता है वो बना बनाया मिलता है बाजारों में माता लक्ष्मी के व्रत के लिए मार्गशीर्ष मास के, तो अगर वो मिले, अन्यथा आप आंख जैसे कि हाथ से भी बना सकते हैं, आंख बना लें या बने बनाए बाजार में आंख मिलते हैं वो आप लगा दें, नथ माता का बना दें, आप होंठ माता की बना दें, मतलब माता का जो एक चेहरा है, एक फेस, जो आकृति होती है वो आपको नारियल में ही बना लेना है अपनी इच्छा अनुसार। उसके बाद में माता का लाल चुनरी लगाएं, माता को कुमकुम बिंदी तिलक जो भी लगाते हैं, माता की बिंदी लगाकर सिंदूर लगा करके माता को अच्छी तरह से उनको अलंकृत करें। एक सुहागन जिस प्रकार से श्रृंगार करती है, पूरा श्रृंगार आपको महालक्ष्मी को करना है। उसके बाद उन्हीं की पूजा आराधना हमको करनी होती है। अब कलश के लिए देखिए हम सभी जानते हैं हल्दी की गांठ चाहिए, चावल चाहिए आपको, उसमें डालने के लिए दूर्वा चाहिए, एक सिक्का चाहिए, सुपारी चाहिए और पंचपल्लव। पंचपल्लव देखिए आप यहाँ पर पांच अशोक के पत्ते, आम के पत्ते, पान के पत्ते कुछ भी ले सकते हैं। तो पंचपल्लव लगा करके उसी पर नारियल लगाएं और माता की वहां पर श्रृंगार करें। अब दोस्तों जो एक कलश है उसको आप पाटे पर बीच में चावल की एक ढेर बना लें और उस चावल की ढेर पर रखें। कलश में देखिए यहाँ पर आप सोने का कोई भी आभूषण, छोटा सा आभूषण आप सोने का एक जरूर उसमें डाल दें, आप नहीं हो तो चांदी का भी डाल दें। ऐसा करना धन धान्य से हमारे घर को भरपूर रखता है, तो आप ऐसा कीजिए। इसके बाद में विधि विधान से माता की हमको पूजा करनी है। देखिए माता महालक्ष्मी की जब भी हम पूजा करते हैं तो फूलों में कमल का फूल हम लेकर आए, वस्त्रों में गुलाबी या लाल वस्त्र दें। माता के श्रृंगार के लिए बिंदी, सिंदूर, महावर, मेहंदी जो भी चीजें आप लाना चाहें वो श्रृंगार दें। इत्र माता को बहुत प्रिय है तो इत्र आपको आज की पूजा में जरूर रखना है। इसके बाद में दोस्तों भोग माता को, माँ लक्ष्मी की पूजा जब भी हम करते हैं ना तो विशेष भोग लगाते हैं। मखाने का भोग माता को प्रिय है, बताशे का भोग माता को प्रिय है, मखाने की खीर बना लें, चावल की खीर बना लें, तो सफेद भोग, सफेद दूध से बनी मिठाइयों का भोग भी आप माता को आज की पूजा में अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद माता के निमित्त जिन भी मंत्रों का आपको जप करना है वो जप करें। आज मार्गशीर्ष मास गुरुवार व्रत की कथा आप वहां पर पढ़ें, सुनें और उसके बाद महालक्ष्मी माता की मार्गशीर्ष मास गुरुवार की जो आरती है वो उतार करके इस व्रत को सुबह की पूजा में संपन्न करना है। अब इस पूजा में देखिए संध्याकालीन भी पूजा होती है, तो शाम के समय की पूजा में आपको क्या करना है, आपको माता को फूल अर्पित करना है और भोग लगाना है। और मंत्रों का देखिए मार्गशीर्ष मास का जो गुरुवार है इसमें मंत्रों के, माता के निमित्त मंत्रों का जप आप करते हैं ना इस पूरे मास में बहुत फलदायी होता है। धन धान्य की अगर हम चाहते हैं हमारी उन्नति तरक्की हो इसके लिए तो आप शाम के समय एक माला माता के जो भी मंत्र जपना चाहें, खास तौर पर जो महालक्ष्मी का मंत्र है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस मंत्र को कम से कम एक माला आपको जरूर जपना चाहिए। माता के मंत्रों का जप कमल गट्टे की माला से अगर करते हैं तो बहुत शुभता ये लेकर आता है और मंत्रों की सिद्धि बहुत जल्द होती है, बहुत फलकारी हो जाता है। तो अगर आपके पास कमल गट्टे की माला नहीं है, मार्गशीर्ष मास गुरुवार आप कर रहे हैं व्रत, तो आप एक माला भी जरूर ले आइए। हर पूजा पाठ की दुकान पे आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। तो दोस्तों इस प्रकार से इस कथा को, इस व्रत को हम संपन्न करते हैं। अब मार्गशीर्ष मास व्रत में क्या खाएं, तो देखिए इस व्रत में भी अन्य व्रतों की तरह हमें फलाहार ही रहना चाहिए। इसके बाद में दोस्तों अन्न आपको जब दूसरे दिन की सुबह की पूजा कर लेंगे आप, उसके बाद ही अन्न आपको ग्रहण करना चाहिए। दोस्तों अब इस पूजा को जैसे मैंने बताया कि चार इस बारी व्रत पढ़ रहे हैं तो चारों व्रत आप संपन्न करेंगे और जो आखिरी का व्रत है उसमें आपको विधि विधान से उद्यापन करना है। और इस दिन आपको एक खास कार्य क्या करना है, हवन करना है। तो माता के जिस भी मंत्र का आपने जप किया है उसका एक दशांश, मतलब हवन होता है दशांश, दसवें हिस्से को आपको हवन में आहुति मंत्रों से देनी है माता के निमित्त। इसके बाद में आपको दान करना है, तो ब्राह्मणों के निमित्त आपको दान करना है, अन्न का दान, वस्त्र का दान, सोने चांदी का दान, गोदान बहुत फलदायी होता है। अच्छा, आज की पूजा में देखिए, जब भी पूजा करेंगे तो बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी और जो रह गई थी, आज की पूजा में गौ माता को मार्गशीर्ष मास के हर गुरुवार के दिन आपको गौ माता के निमित्त भी जरूर उनके निमित्त आपको निकालना है गुड़, चने और हल्दी, ये चीजें आपको गौ माता को खाने के लिए जरूर देनी है। हल्दी थोड़ी सी दें, गुड़ और चने जरूर पूजा के समय ही आप निकाल करके गौ माता के नाम से रखें और उन्हें उसी दिन आपको गुरुवार के गुरुवार के दिन ही आपको जरूर खिलाना चाहिए। तो इस प्रकार से ये संपूर्ण विधि होती है अगहन के जो गुरुवार व्रत होते हैं माता लक्ष्मी के निमित्त, इसी विधान से आपको इस व्रत को करना चाहिए अपनी किसी भी इच्छा की प्राप्ति के लिए। तो उम्मीद करती हूँ कि ये जो जानकारी मैंने आपके साथ शेयर की है आपके लिए उपयोगी साबित होगी। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारी आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी, हर हर महादेव।